नमस्ते दोस्तों, केम छो मजामा। मैं Sanjay New Terrece Gardening and vlog channel पर आपका स्वागत करता हूं। ये देखिए मेरे एडेनियम, और ये मैंने सीड से ग्रो किए थे वो है सब। तो आज मैं आपको एडेनियम के बारे में जानकारी दूंगा कि इसमें रूट रोट, स्टेम रोट जो होता है हमारे प्लांट गलने से, ख़राब होने से कैसे हम बचाएं, उसको कैसे पहचानें, उसी के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। क्योंकि इस टाइम बारिश में क्या होता है कि लगातार सभी जगह पर बारिश हो रही है, तो बारिश में लगातार बारिश होने की वजह से थोड़ी सी भी कहीं पे प्लांट में पत्ती पे वहीं के फंगस लग जाती है जड़ों में, तो वहाँ से रोट होना स्टार्ट हो जाती है और धीरे धीरे करके हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। तो प्लांट ख़राब होने से पहले हम उसको कैसे पहचानें और किस तरह बचाएं, उसी के बारे में आज पूरी वीडियो है हमारी। तो आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बन रहिएगा और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखिए ये एक प्लांट है, कल शाम को मैं घर आया जॉब से, तो मैंने देखा तो ये पूरा लटका हुआ पड़ा था। तो मैंने सबसे पहले इसका कोडेक्स देखा ऐसे दबा के, पर कोडेक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं था। तो मैंने क्या किया, शाम को ऊपर से दो चार पत्तियाँ हटाई, मुझे लगा पत्तियों के वजन की वजह से ऐसा हुआ होगा, पर पत्तियाँ हटाने के बाद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो अभी सुबह में मेरी नज़र इन पत्तियों पे पड़ी। देखिए ये पत्तियाँ आप देख रहे हो, ये पत्तियाँ गल रही है यहाँ से। देखिए ये देखिए इस तरह से आप करके भी देख सकते हो, ये काला काला हो गया है, मतलब कि स्टेम रोट है, जो इसकी डंडी है ये डाली, यहाँ पे रोट हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, किस तरह हमारे प्लांट को बचाना है, वो मैं आपको सिखाऊंगा। क्योंकि जो आप ये काम नहीं करोगे तो आपका प्लांट धीरे धीरे करके ख़राब हो जाएगा। ये प्लांट देखिए यहाँ पे और एक दो ब्रांच निकल के आई है और प्लांट हमारा हेल्दी है, तो एक ब्रांच ये ख़राब हो गई है। तो इनको हमें क्या करना है और किस तरह सेव करना है प्लांट को, ये बताऊंगा। अगर आपके प्लांट में भी रोट हो रहा है, स्टेम रोट, तो देखिएगा इस तरह से करके। अगर पत्तियां काली पड़ रही है, पत्तियों के नीचे वाला जो पत्ती तोड़ने के बाद जो भाग होता है वो काला दिख रहा है, तो समझ लीजिए कि स्टेम रोट है। तो इनको हम कैसे ठीक करें, तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि एक ब्लेड लेनी है नई वाली, और नई ब्लेड लेके जो हिस्सा है यहाँ पे देखिए ये, तो यहाँ से पहले थोड़ा ऊपर से कट कीजिए, यहाँ से आपको दिखे कि हाँ चलो यहाँ से, तो इस तरह से धीरे से कट कर लेना है। देखिए ये मैंने कट किया, तो यहाँ पे देख सकते हो आप कि ये वाला स्टेम, ये देखिए थोड़ा काला दिख रहा है आपको, और ये हिस्सा ज़्यादा काला होगा, ये पूरा काला पड़ गया है, ये ग्रीन है। देखिए फ़र्क दिख रहा है आपको।
तो इस तरह से कट कर लेना है आपको। अब कट करने के बाद क्या करना है, अभी इसमें से थोड़ा और हिस्सा हम कट करेंगे क्योंकि और भी हमें थोड़ा थोड़ा काला दिख रहा है देखिए। तो थोड़ा हिस्सा और हम कट करेंगे जब तक हमें ये ना पता चल जाए कि हमारा जो प्लांट है उसकी डंडी है। देखिए अभी और थोड़ा सा कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे और थोड़ा सा है ब्लैक, तो जहाँ तक एकदम फुल वाइट ना आ जाए तब तक हम कट करते रहेंगे, ताकि क्या है कि फंगस आगे ना बढ़े। ये देखिए इस तरह से कट कर लेना है हमें। ये देखिए एक, एकदम वाइट दिख रहा है आपको। अब क्या करना है कि आपको यहाँ पे फंजीसाइड लगा देना है। आप चाहे तो ये अब पूरा हटा सकते हो यहाँ से, ताकि ये प्लांट अच्छी शेप ले सके। और एक राउंड लगा के ये देखिए यहाँ पे ये है, तो इनको धीरे से और थोड़ा सा हटा दीजिए ताकि जो ऊपर वाली डाली है, मैं एक मिनट काट लेता हूँ। ये देखिए ये पूरा काट दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो ये हिस्सा काटा है वहाँ पे फंजीसाइड लेके लगाना है। मैं यहाँ साफ फंजीसाइड यूज़ करता हूँ, हाँ, तो इस यही लगाऊंगा। देखिए इस तरह से मैं ब्रश की सहायता से लगाता हूँ। इस ऐसे आप अच्छे से इसमें लगा देना है, कोई भी हिस्सा खाली नहीं छोड़ना है। जितना भी कट लगाए सब जगह पे लगा देना है। और अब ये लगाने के बाद हमें इसको शेड वाली जगह पे रखना है, जहाँ इसको पानी बिल्कुल भी ना छू पाए। लगभग एक हफ्ते तक इनको शेड वाली जगह पे रखेंगे ताकि ये प्लांट हमारा बच जाए, क्योंकि यहाँ पे पानी छुएगा तो फिर से फंगस लगना स्टार्ट होगा और प्लांट हमारा ख़राब हो जाएगा। अब ये प्लांट में क्या होगा, दोबारा फंगस लगेगी तो ऊपर वाली एक डाली और जाएगी। तो इससे अच्छा है कि हम इसको शेड वाली जगह पे रखें जहाँ पे इसको पानी ना छू पाए, इसके ऊपर पानी ना गिरे, ये हमें ध्यान रखना है। तो इस तरह से आप करोगे तो आपका प्लांट पूरा पूरी तरह से ख़राब नहीं होगा, मरेगा नहीं और प्लांट आपका बच जाएगा। तो आपको मेरा वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड, बाय। और आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछिए।